हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education. Digestive system education series में हमने पहले बहुत सारे वीडियो बनाए। लोगों की एक बहुत कॉमन क्वेरीज रहती है कि हमने आ, मतलब टेस्ट भी करा लिए, दवाई भी ले ली, हम परहेज़ भी करते हैं, हम बाहर का भी कुछ नहीं खाते हैं, लेकिन आ, पेट का दर्द नहीं जाता है, पेट में गैस लगातार बनती रहती है, पेट लगातार फूलता है, लोगों को दुखन होती है, लोगों को कब्ज़ रहती है, तो ये समस्या कंटिन्यूसली बनी रहती है। आज हम बात करेंगे hernia के बारे में कि यदि आपको लगातार पेट में दर्द, गैस, कब्ज़, कॉन्स्टिपेशन के साथ साथ आपको इंडाइजेशन, पेट का फूलना और अचानक दर्द होना, और ये समस्या यदि लगातार बनी रहती है, आप जो मैनेजमेंट ले रहे हैं, जो दवाइयाँ आप ले रहे हैं, उसके बावजूद भी यदि आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो आपको फिर पेट का hernia हो सकता है। तो आज हम ये जानेंगे कि hernia क्या होता है। आ, शरीर के किसी भी हिस्से में किसी भी मसल्स का अपने कैप्सूल से यानी अपने मस्कुलर जो ऑर्गन्स है उससे बाहर निकल आना, यानी आ, उसका साइज बढ़ जाना या गांठ के रूप में या फिर झिल्ली के रूप में या bulge के रूप में यदि आप उसको देखते हैं तो वो बाहर निकल आता है, उसी को हम hernia कहते हैं। मतलब किसी भी मस्कुलर ग्लैंड का ओवर ग्रो कर जाना, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ और उसके कैप्सूल से बाहर निकल जाना, इसको हम hernia कहते हैं। तो मुख्यतः जो hernia है वो पेट का hernia ही होता है, जिसमें कि नाभि के ऊपर वाले हिस्से में आपको hernia हो सकता है, एक गांठ के जैसा स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जब आप लेट जाते हैं तो वो दिखाई देता है, लेकिन जब बैठते हैं तब दिखाई नहीं देता, या फिर आप जब चल रहे होते हैं फिर वो थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करता है, लेकिन उससे कोई दर्द नहीं होता है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती है। वो फर्स्ट स्टेज में जब hernia होता है। पेट के निचले हिस्से में भी hernia हो सकता है और आपका जो ग्रोइन रीजन है उसमें hernia हो सकता है, आपका एपिगैस्ट्रिक रीजन यानी पेट के ऊपर वाले हिस्से में hernia हो सकता है, और जो आपका डायफ्राम रीजन है यानी जो फेफड़ों से के नीचे वाला जो कवरिंग लाइन है उसके नीचे भी आपको hernia हो सकता है। या फिर किसी इंसान की कोई surgery हुई है उसके बाद भी कई बार ये देखा जाए जाता है कि जो पैरेलल मसल्स होती हैं बराबर वाली वो स्वेल्ड कर जाती हैं, उनमें टेंडर बन जाती है, सूजन हो जाती है, उसको भी हम hernia ही कंसीडर करेंगे। वो surgery के बाद डेवलप हुआ hernia होता है। तो hernia की पहचान कैसे करें और hernia के symptoms क्या होते हैं? Hernia के symptoms में आपको दर्द होगा, आपको इंडाइजेशन होगा, आपको गैस बनेगी, आपको दुखन होगी और आपका जो ओबिसिटी है, मतलब जो मोटापा है आपका, वो लगातार बढ़ेगा। जो पेट का आपका लाइनिंग है, जो सर्कल लाइन है, वो आपकी लाइनिंग बढ़ेगी और आप पफीनेस और हैवीनेस और वेट महसूस करेंगे। तो ये hernia के लक्षण होते हैं। इसके बाद hernia के symptoms और कॉज जानने के बाद कॉज में मुख्यतः देखा ये जाता है कि जिन लोगों को वेट बढ़ता है फोर्टी फोर्टी फाइव के बाद, हमारे मेटाबॉलिक रेट में एक परिवर्तन होता है, हम थोड़े से ओबीज हो जाते हैं, हमारा फैटी लीवर हो जाता है, तब ये इस तरह के डेवलपमेंट देखे जाते हैं। बट hernia के पीछे कोई क्लिनिकली कोई clear cut science scientific evidence नहीं है हमारे पास कि hernia स्पेसिफिक क्यों होता है। सो ये एक कॉमन रीज़न हो सकता है hernia का। उसके बाद है कि hernia यदि है किसी को तो इसको हम कैसे डायग्नोस करें, कैसे पहचानें। एक अल्ट्रासाउंड करके hernia को समझा जा सकता है। अल्ट्रासाउंड में ये क्लियर हो जाता है कि भाई आपको hernia है या नहीं है और वो किस स्टेज में है, वो कितनी स्वेलिंग है, कितना बड़ा टेंडर है। अब इसके बाद ये आती है कि भाई hernia यदि है तो क्या उसकी surgery की आवश्यकता होती है इमीडिएटली। फर्स्ट स्टेज में कोई surgery की आवश्यकता hernia में नहीं हो सकती है। आप वेट रिड्यूस करें, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करें, वॉकिंग करें, वेट रिडक्शन exercise करें, पेट की एक्सरसाइज करें, तो और फिर कुछ मेडिसिन मैनेजमेंट है, उससे उसमें फ़ायदा होगा। लेकिन ये एक टेम्परेरी मैनेजमेंट होगा। कोई hernia का कंप्लीट सॉल्यूशन कोई मेडिसिन नहीं है, कोई एक्सरसाइज नहीं है। body की एक्स्ट्रा ग्रोथ है, आ, उसको तो फिर surgery से रिमूव करना ही पड़ेगा यदि सेकंड या थर्ड स्टेज में वो जाता है, जिससे कि आपको ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस, परेशानियाँ होती हैं। तो बेटर है कि आप जितना जल्दी hernia का ऑपरेशन करा लें, surgery करा लें, उतना बढ़िया है। पहले एक तरह से पूरा पेट को खोलकर या एक बड़े टाँके लगते थे, पूरी surgery होती थी और बहुत बड़ा एरिया में हम कट मारते थे, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। अभी एडवांस लेप्रोस्कोपिक surgery होती है जिससे कि स्पेसिफिक एरिया को ही हिट किया जाता है और बहुत लंबे समय तक आपको आराम करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। फाइव टू सेवन डेज़ में के बाद आप एक नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं और कम्प्लीटली मतलब सक्सेसफुल होता है ऑपरेशन, उसके बड़े फ़ायदे भी होते हैं। तो hernia यदि आपको है, hernia के कारण पेट की समस्याएं आपको बनी हुई है, तो इमीडिएटली आप अल्ट्रासाउंड कराएं, आप अपने फिजिशियन से मिलें और उसके मैनेजमेंट पे जाएं। और यदि आपका hernia सेकेंड या थर्ड स्टेज में है तो आप उसकी surgery के लिए सोचें और surgery कराएं। Hernia में यही है एक सॉल्यूशन। Prevention में यही है कि आप वेट ना बढ़ने बढ़ने दें, लाइफ स्टाइल मॉडिफाई करें, फिजिकली एक्टिव लाइफ स्टाइल जिएं और किसी भी तरह की जो स्टीरॉयडल मेडिसिन है without a consultation of the physician कभी भी ना लें, क्योंकि हार्मोनल जो मेडिसिन्स होती हैं या, या जो स्टीरॉइड्स होते हैं या कुछ surgery के बाद भी hernia का डेवलपमेंट देखा जाता है। But there is no clear cut evidence के hernia के होने के पीछे क्या रीज़न है। ये कुछ क्लिनिकल फाइंडिंग्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की। तो thank you very much and take care yourself.